एसोसिएशन के जितने जो सेक्रेटरीज हैं डिस्ट्रिक्ट और स्टेट के, उन सभी को जो है मेरा बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप लोगों के कठिन परिश्रम की वजह से ही आज हमारे एसोसिएशन की जो संख्या है वो उन्नीस हज़ार की तरफ बढ़ रहा है। क्योंकि उन्नीस हज़ार भी कोई कम नहीं है। पिछले सात साल में आप लोगों ने काफ़ी प्रयत्न किया है और मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन काफ़ी अच्छे आप लोग ने काम किया है। और आपने एक देखे होंगे प्रोग्राम में हमारे जो दिल्ली हाई कोर्ट में जो इस महीने 28 तारीख को हियरिंग है, उसके बाद जो है मैं और हमारे जो प्रेसिडेंट हैं यादव सर और हमारे साथ हमारे नेशनल सेक्रेटरी जो है बीस्ट बीस्ट की जो है मैं जितने भी तारीफ़ करूं बहुत ही कम होगा, क्योंकि उनका जो है डेडिकेशन और कंट्रीब्यूशन जो है इस एसोसिएशन के लिए बहुत ही अव्वल दर्जे का रहा है। हम तीनों आदमी जो है उत्तराखंड की दौरे पर आएंगे और हमें पता है कि उत्तराखंड में ही असम राइफल्स का गढ़ है। गढ़ का मतलब सबसे बड़ी मात्रा में जो है वहाँ पे लोग हैं और कई लोग ने हमारे सदस्य अभी लेना बाकी है। हम उनको बताएंगे कि ये एसोसिएशन किस लिए खड़ा हुआ है और असम राइफल्स के इतिहास में पहली बार हम किसकी लड़ाई लड़ रहे हैं, उन सभी के लिए भलाई के लिए हम लड़ रहे हैं। और मुझे पूरा विश्वास है कि इस साल के अंत तक यानी थर्टी फर्स्ट दिसंबर में हम जो नया साल मनाएंगे 2022 में, तो हमारी जो कुल जो संख्या है मेंबरशिप की चालीस हज़ार क्रॉस होना चाहिए। यह जो है मैं आप सभी को मैं समझता हूँ कि आप सब सभी को पता है और इस पर जो है आप लोग ज़रूर कार्रवाई करेंगे। और दूसरा जो बहुत इंपॉर्टेंट जो काम बात मैं अभी कहने जा रहा हूँ वो भी जो है स्टेट और डिस्ट्रिक्ट के सेक्रेटरीज और उन इलाके के जो रिस्पॉन्सिबल पर्सन हैं जो अभी AREWA Dist/State यूनिट को खड़ा करने में वो लोग मदद कर रहे हैं, उनके लिए है। देखिए, कोई भी जो एसोसिएशन है, ऑर्गेनाइजेशन है, वो बाईलॉज पर चलते हैं। जैसे पूरे भारत हमारे संविधान के ऊपर चल रहा है, उसी प्रकार छोटे-छोटे जो सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत जो हमने एसोसिएशन खड़ा किया है AREWA ऑल इंडिया, इनके अपने बाईलॉज हैं। बाईलॉज को मानना बहुत ज़रूरी है। मैं आप सभी को जो जिम्मेदार जो व्यक्ति हैं, जो सेक्रेटरीज, उनको मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप जो है हमारे AREWA ऑल इंडिया के बाईलॉज जो इनिशियल में हम बनाए थे और जो अमेंडमेंट्स जो हुए हैं इसमें, और सभी कॉपीज़ जो है हमारे नेशनल सेक्रेटरी बिस्ट के पास है, वो सभी ले लीजिए, डाउनलोड कीजिए, उसको अध्ययन कीजिए, एक फाइल में रखिए और जो भी मीटिंग होते हैं आप उसको और सदस्यों को बताइए कि हमारा नियम क्या है। यह जो है कुछ, आ, मुझे दुख से कहना पड़ रहा है कि कई जो सेक्रेटरीज हैं, मुझे मेरे संज्ञान में आया है, इन्फॉर्मेशन में आया है कि वो जो बाईलॉज को फॉलो नहीं कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल, जो एसोसिएशन जो डिस्ट्रिक्ट यूनिट क्रिएट होते हैं, हमारे बाईलॉज में जो है बिल्कुल स्पष्ट लिखा हुआ है कि 50 असम राइफल्स एक्स सर्विसमैन जब मेंबर हो जाते हैं, वह जो है अपने एग्जीक्यूटिव कमेटी खड़ा करके, जैसे president, secretaries, treasurer, joint treasurer जो भी है, पूरा बना के हमको बताएंगे। और हम जो है फॉर्मली उनका आरेवा ऑल इंडिया का जो डिस्ट्रिक्ट यूनिट है, फॉर एग्जांपल नैनीताल को ले लीजिए या त्रिवेंद्रम या एर्नाकुलम या कन्नूर, उसको जो है हम सैंक्शन देते हैं। और उसी के बाद जब तक 50 आदमी होता नहीं है, जो हमारे बायलॉज के अनुसार जो मेंबरशिप फीस जो निश्चित किया हुआ है, वो पूरे के पूरे पैसे जो है हमारे नेशनल अकाउंट में आना चाहिए। ऐसे लोग कर नहीं रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल बायलॉज बताते हैं, जो अमेंडमेंट जो कर रखे हैं हमने, एक जवान से 600 रुपया हम लेते हैं 5 साल के लिए मेंबरशिप फीस के तौर पे। जेसीओ से 1000 रुपया लेते हैं, ऑफिसर से 2000। और ऑफिसर से जो है मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि करीब आप जो है 3000 तक जो है डोनेशन दीजिए, क्योंकि वो ऑफिसर रैंक के हैं, कमांडेंट हैं, यूनिटों में कमांड कर रखे हैं। और हमारे एसोसिएशन जो कार्य कर रहा है वो सराहनीय है। और कई जो ऑफिसर हैं हमें 10,000 और हमारे जो एक एम के राय साहब हैं शिलोंग के, <clears throat> वो सबसे अधिक जो है 20,000 तक जो है उन्होंने डोनेट किया है। लेकिन और जवानों के लिए ऑप्शन है, जवान, जेसीओस, इवन औरों के लिए क्या है, विडोज़ के लिए ऑप्शनल बताया गया है, यानी कि हम डिमांड नहीं करेंगे, वह यदि चाहता है तो हमें डोनेट दे सकते हैं। और इसका जो हमारे बायलॉज बना रखे हैं, देखिए ये है एक अमेंडमेंट का कॉपी है ये। इस अमेंडमेंट में हमने जो पास किया था 23 फरवरी 2019 को, यानी कि 1 अप्रैल 2019 से जो मेंबरशिप फीस का 50% ही ऑल इंडिया को भेज भेज भेजेंगे और 50 का 30% डिस्ट्रिक्ट यूनिट रखते हैं और 20% जो है स्टेट यूनिट। फॉर एग्जांपल 600 रुपया हम जब एक जवान से लेते हैं एक्स सर्विसमैन से, 300 रुपया हमें भेजते हैं, 200 रुपया और डिस्ट्रिक्ट यूनिट में रखते हैं और 100 रुपया जो है स्टेट यूनिट को देते हैं। और स्टेट यूनिट और डिस्ट्रिक्ट यूनिट का जो पैसा है वो जॉइंट अकाउंट खोल रखे हैं, वहाँ पे डालना है। और हर वर्ष जब एजीएम होते हैं, फॉर एग्जांपल 3 नवंबर 2000 इसी साल जो है हमारा पिथौरागढ़ में एनुअल जनरल मीटिंग होने जा रहे हैं, सातवां, उससे 10 दिन पहले जो है वो मैं ईमेल के अनुसार अपना पूरा अकाउंट का ब्यौरा हमारे ट्रेशरर के ईमेल में डालते हैं, वो चेक करेंगे। और जो स्टेट के जो रिप्रेजेंटेटिव आते हैं, जैसे इस बार जब आएंगे पिथौरागढ़ में, तो एक दिन पहले वो हमको ब्यौरा बताएंगे, यानी कि जो भी जवान से हम पैसा लेते हैं उसका करेक्ट सही जो है एक्सपेंडिचर दिखाना है हमें, यह सुनिश्चित करते हैं। और उसी में देखिए उसका जो एफिलिएशन फॉर्मेट बना रखा है हमने, देखिए ये एफिलिएशन फॉर्मेट जो है दो प्रकार का है। एक तो है जो 50 आदमी जब पहुंचता है तब वो अलग है, यानी कि इसमें कोई डिवीज़न नहीं है। टोटल अमाउंट जो 600, 200 विडो से जो लेते हैं या 1000 जेसीओ से, 2000 ऑफिसर से, पूरे के पूरे जो है नेशनल अकाउंट में आना चाहिए। 50 आदमी हो जाता है, फॉर्मली वो डिस्ट्रिक्ट यूनिट क्रिएट हो जाता है, उसके बाद का है ये एफिलिएशन फॉर्मेट। देखिए इसमें जो है डिवीजन दिखा रखा है, यानी कि छः सौ रुपया जवान से लेके तीन सौ रुपया हमें भेजते हैं, सौ रुपया जहाँ पे स्टेट यूनिट है, अगर नहीं है तो वो पैसा भी जो है सेंट्रल अकाउंट में आएगा। डिस्ट्रिक्ट यूनिट जो प्रॉपर है, यानी कि पचास से ऊपर जा चुका है, तो डिस्ट्रिक्ट यूनिट जो है दो सौ रखेंगे। फॉर एग्जांपल स्टेट यूनिट और डिस्ट्रिक्ट यूनिट फुल्ली फंक्शनल है हमारे केरल में, उत्तराखंड में, तो वहाँ क्या करेंगे, उत्तराखंड के एक नैनीताल जो डिस्ट्रिक्ट यूनिट में जो छः सौ रुपये लेंगे तो तीन सौ रुपया हमें भेजेंगे, दो सौ रुपये वो अपने डिस्ट्रिक्ट अकाउंट में डालेंगे, सौ रुपया जो है उत्तराखंड के जो स्टेट यूनिट है जो देहरादून वहाँ भेजेंगे। तो इसका पूरा का पूरा जो है ब्यौरा लिखा हुआ है। लेकिन जो डोनेशन का जहाँ संबंध आता है, देखिए डोनेशन में बिल्कुल साफ लिखा हुआ है नीचे, मैं पढ़ के सुनाऊंगा आपको। Donations if any will be deposited to national unit fund, यानी कि बिल्कुल क्लियर है देखिए बाईलॉ में डोनेशन। लेकिन ये इन्फॉर्मेशन मुझे मिला है कई जगह से कि स्टेट सेक्रेटरी क्या करते हैं, फ़ोन करके जवान से बोलेगा छः सौ रुपये के अलावा पाँच सौ रुपये डोनेशन दो, हज़ार रुपये डोनेशन दो, और वो क्या करेंगे, यहाँ भेजने के बजाय जो है वो अपने अकाउंट में डालेंगे। वो वो गलत है, मांगना भी गलत है देखिए, क्योंकि एसोसिएशन का बदनाम होता है। पैसे हमें कुछ चाहिए, क्योंकि आप सभी को पता है कोर्ट में केस चल रहा है, हमारे जो ऑनरेरियम देना पड़ता है, क्योंकि जो काम ले रहे हैं हम उनको कुछ पैसा तनख्वाह नहीं देते हैं, ऑनरेरियम देते हैं। और हम जब जाते हैं दिल्ली में टूर इधर उधर, जो जहाज़ का खर्चा इधर उधर, वो हम अकाउंट से लेते हैं, क्योंकि कुछ पैसा होना बहुत ज़रूरी है। इसका हम प्रॉपर सालाना जो है चार्टर्ड अकाउंटेंट से ऑडिट करके लोगों को बताते हैं जनरल बॉडी मीटिंग में। तो इसके अलावा जो हमारे बायलॉ बोलते हैं कि यहाँ भेजो, वो अपनी मर्जी से वहाँ रख देते हैं। तो ये इनको मैंने पर्सनली बता रखा है, फर्स्ट अप्रैल 2019 से जो ये 50-50 परसेंट जो हुआ है, तब से जो है अपना अकाउंट चेक करेंगे, डोनेशन कितनों से लेके आपने उसमें रखा है, पूरा कैलकुलेट करके जो है नेशनल अकाउंट में डालना है। एक महीने का मैं टाइम देता हूँ, बहुत ज़्यादा है लेकिन एक महीने का टाइम, आज थर्ड अक्टूबर है, थर्ड नवंबर यानी कि हमारा जो एजीएम के दिन तक पूरा का पूरा डोनेशन जो कलेक्ट कर रखा है लोगों ने, सेंट्रल या डिस्ट्रिक्ट यूनिट ने, सॉरी स्टेट और डिस्ट्रिक्ट, वो हमारे अकाउंट में आना चाहिए। इसमें कोई दो राय नहीं है। आप अपना बाईलॉ को पढ़िए, बाईलॉ के अनुसार ही कार्य कीजिए जब तक आप हमारे एसोसिएशन के सदस्य हैं, यानी सेक्रेटरी करके काम कर रहे हैं स्टेट या डिस्ट्रिक्ट का, बिल्कुल स्पष्ट है। इसके अलावा देखिए दो चार दो चार पॉइंट है। एक तो बताऊंगा मैं आपको, ये जो डोनेशन के बारे में हो गया। अभी एफिलिएशन फॉर्मेट जब आप भेजते हैं, सेक्रेटरीज लोग से मेरा रिक्वेस्ट है, ये क्या करते हैं कि लोग फ़ोटो खींच देगा। फ़ोटो खींच में क्या होता है, कोई उसमें कई ऑप्शंस आते हैं हमारे कैमरे में, एडिट का एक प्रोविज़न है, एडिट में क्लिक कर सकते, उसको क्रॉप में दबाइए, उसको क्रॉप कीजिए, ताकि ओनली जो एफिलिएशन फॉर्मेट ही आना चाहिए, उसको जेपीजी से पीडीएफ में कन्वर्ट कीजिए, हमको भेजिए, ताकि हमारा प्रिंट आ सकता है, रिकॉर्ड सही हो सकता है। यदि आपको मालूम नहीं है तो डिजिटल एज है, कंप्यूटर मोबाइल चलाना सभी को आता नहीं है, तो अपने बच्चे से सीखिए। इवन जो चार पाँच क्लास के जो लड़के हैं ना, वो भी आपको बता देंगे, क्योंकि मैं खुद, मेरे को भी उतना पता नहीं था। मैं अपने बेटी जो आईआईटी में पढ़ती है, वो बेटी से मैं हेल्प लेता हूँ कोई भी चीज़।
जो कंप्यूटर का काम होगा, किसी से उधर कन्वर्ट करना, कैसे स्कैनिंग होता है, तो डॉक्यूमेंट को सही करना ज़रूरी है। यदि प्रॉपर आप जो है ये जो इंटरनेट के कैफ़े में जाते हैं तो स्कैन करके पीडीएफ बना देंगे, तो उसकी भी ज़रूरत नहीं है। कैमरे फ़ोटो जो हमारा मोबाइल है पूरा प्रोविज़न है, उसको कीजिए, सही सही भेजिए। एक बार और मैं सभी का धन्यवाद करता हूँ, क्योंकि जो एसोसिएशन जो अभी आगे, आगे बढ़ रहा है तो उसमें जो है आप सभी का सहयोग है। सभी को जो है मैं धन्यवाद करता हूँ, नमस्कार करता हूँ। और स्पेशली जो हम मेरा सेक्रेटरी है, जिसको मैंने शिलोंग से जो चयन किया था जब मैं गए थे डीजीआर को मिलने के लिए चौहान साहब को, तब वो पेंशन निकल रहा था। उन्होंने ऐसा जो काम कर रहा है अभी, उसका जितना भी सराहना करो बहुत कम है न। एक बार फिर मैं जो है हमारे नेशनल सेक्रेटरी एन एस बीस्त को धन्यवाद करता हूं और सभी सेक्रेटरीज ऑफिस बेयरर को नमस्कार करते हुए समाप्त करता हूं। जय हिंद, thank you.